हम बनाएंगे ये आलू चिकन का मज़ेतार सा सालन, आज पतला सालन है, बहुत ही टेस्टी और लजीज लगता है, रेसिपी को पूरा देखिए, इसकी इपना करें, बिस्मिल्लायरह्मानीरहीम, अस्सलाममालेकूम, तो आज हम बनाएंगे चिकन का पतला सालन, तो इसके लि यह अब इसे मसाल आई यह अद्रक है लस्टन है हरा धनिया भी हम इसी में पिसेंगे और यह पाच आड़ी मिर्ज यह आपके उपर है कि आप कितना लेंगे आप जितना स्पाइसी खाते होंगे उससाब से अपले सकते हैं अभी इस मसाले को हम पीस लेंगे तो मैंने कराई में ओईल डाल दिया है यह तीन चमच ओईल है आप हम इसमें डालेंगे हमारा गरम मसाला इसमें शाजीरा एक बड़ी इलाइची एक फूल चक्री फूल साथ से आठ काली मिर्ची दो छोटी इलाइची और एक छोटा डाल चिनी का टुकरा अब हम इसमें डाल कि यह चार मीडियम साइज की प्याज मैंने लिए हूँ चार अइप्याज तो आब हम इसमें डालेंगे हमारे प्याज अच्छे से इने फ्राइच करना है इसमें डालेंगे हम देर चमश नमक मिक्स कर लेंगे प्याज हमारा अच्छे से प्राइच हो रहा है हमेशे और प्राइच करना है प्याज हमारा गल गया है यह देखिए कुछ इस तरह से हुआ है फलका ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें हमारे दो मीडियम साइज के प्याज डालेंगे मीक्स कर लेंगे इसे भी आच्छे से गाला लेना है प्याज और टमाटर हमारे अच्छे से कल चुका है अब हम इसमें मसाले आट करेंगे मसाले में लिया एक चमच धन्या पौडर fárider एक चमच लाली मिर्ज पौडरा ड़्टनी पौडर गारी पॉड़र्ट स्पौन जीरा पौडर्स मिक्सक्र लीच करने इसे डल forskोड से इसे मिक्सक्र लिया है अब हम इसे में डालेंगे हमारा पेसा हुआ sara के अमसाल घ्जां आ लेंगे अड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे. Eleon को हमें अच्छे इसे मिक्स कर लेना है जितने अंचे से हम इसे इसे ही भूनेगे ना यह का टेस्ट और भी सालन का मज़िक आता है इसको भून लेना है अच्छे से अगर नीचे लगेगा तो थलकाल का पानी डाल कर इसे भूनना है शहाँ मसलन हमारे ऑईल छोर दिया है अब हम इसमें हमारा हम इसमें आलू बिडाले लीगे अच्छ से मिक्स कर लेना है। इसमें डालेंगे हम इस तरह से पीसे किये हैं। इसे भी हम इसमें डाल देंगे हमने चिकन को मसाले में एट कर लिया अब हमिसमे पानी आठ नहीं करेंगे अभी अभी हम इसे ठाक के रखेंगे पाच मिनाट के लिए चिकन पानी बहुत छोड़ेगा, इसके लिए पहले से ऐसे ही पकने देंगे अंदर के अंदर, फिर पानी आट करेंगे यह देखिए मासाले ने हमारे इतने अच्छे से पानी चिकन ने छोड़ दिया है अब इस स्टेप पे हम इसमें पानी डालेंगे क्योंकि अब हम इसमें डालेंगे दो ग्लास पानी क्योंकि हमें पतला चाहिए आज हमने पतला वा पतला सालन बनाए इसके लिए हम इसमें दो ग्लास पानी आट करेंगे हमने इसमें दो ग्लास पानी आट कर दिया है देखिए पानी आट करने के बाद यह इस तरह से हुआ है अब हम इसे पकने देंगे 10 मिनाट क्योंके चिकन जल्दी गल जाता है इसके लिए जर्फ दसी मिनाट पक आएंगे हम इसे तो ये माशाअला हमारा मजैतार साओ सालन रेडी हो चुका है इसका आलो भी गल चुका है अच्छे से इसका आलू भी माशालब गल चुका है यह रेडी है अभी खाने के लिए बिल्कुल तैयार है चली यह हमारा चिकन आलू का मज़ेदार सा सालन रेडी हो चुका है अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल है अगए उप्लीज सब्सक्राइब